अमित शाह की नारेबाजी और इसके साथ ही वह भारत के अंदर जी हाँ, नए प्रधानमंत्री बनाने के लिए ताकत लगाए बिहार की जनता ने किया सपोर्ट। तेजस्वी यादव ने कहा कि बिहार की जनता को भ्रमित और भ्रम में डालने की कोशिश ना किया जाए। बिहार की जनता आज सेफ और सुरक्षित, सत्ता भी सेफ हाथों में सुरक्षित है। चिराग पासवान के लिए एक बड़ी गुड न्यूज, क्या है बड़ी खबर देखेंगे। उससे पहले एक और बड़ी और मुख्य हेडलाइंस पर नजर। खबर इस बात को लेकर के है कि नीतीश कुमार संपूर्ण शराबबंदी कानून को लागू किए जाने के बाद में आज मजबूती से काम करते नजर आ रहे हैं। कुछ नया दिशा निर्देश अधिकारियों को दिया और चिराग पासवान बीजेपी के साथ समर, समर्थन में जाकर के कुछ कर सकते हैं बड़ा कमाल। बिहार के सीएम पद की सूत्रों के हवाले से मिली खबर के अनुसार निभा सकते हैं भूमिका। जीतन राम मांझी लगातार एक बार फिर जो है वह पार्टी को बदल सकते हैं। सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर जानकारी देंगे क्या है। और इसके साथ ही उपेंद्र कुशवाहा ने नीतीश कुमार से जिस हिस्सेदारी की बात की उस पर लगी मोहर। उपेंद्र कुशवाहा का कहने का मतलब था सीएम कुर्सी को कर दो दाखिला। इसके साथ राहुल गांधी के आज लीगल टीम सूरत के हाईकोर्ट में पहुंचेगी, जहां याचिका डालते हुए तमाम नजर आएंगे। और प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के लिए एक बड़ी गुड न्यूज निकलकर सामने आ रही है। क्या है बड़ी खबर, विस्तार से डालेंगे नजर, जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से, जी हाँ एक बार फिर किस तरीके से बिहार में रोजगार के मांग लगातार उठता नजर आया। रोजगार के मुद्दे पर तमाम जनता ने दिखाई ताकत। नीतीश कुमार को झुकाने का किया जा रहा प्रयास। नीतीश कुमार ने कहा बिहार को आगे बढ़ाने के लिए तत्पर रहूंगा। इसके साथ ही लालू प्रसाद यादव और नीतीश कुमार के साथ तेजस्वी यादव मिलकर के कर सकते हैं 2024 के लिए कुछ निर्णायक और बड़ा फैसला। सूत्रों के हवाले से मिली खबर के अनुसार मनीष कश्यप को बिहार की राजधानी पटना आज लाया जा सकता है। चर्चित पत्रकार एवं यूट्यूबर मनीष कश्यप को आज पटना लाया जा सकता है। खबर निकलकर सामने आ रही है इस वक्त और खबर यह है कि आज अमित शाह एक बार फिर से मजबूती से कामों को करने के लिए तत्पर हैं। वह लगातार कहे कि बिहार की जनता को कुछ लोग जो है परेशान करने के लिए हुए हैं। आज देखिए जंगल राज की वापसी हो गई। अमित शाह नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव पर जमकर बरसते नजर आए। अमित शाह के कहने के मुताबिक बिहार की जनता को बिहार की सरकारों ने भ्रम में डाल रखा है और इसलिए आपको उठना चाहिए। और इसके साथ ही उन्होंने यह बताने का प्रयास किया कि देखिए क्या है कि अगर आप आज नहीं संभलते हैं तो आपको आने वाले वक्त के साथ संभलना पड़ सकता है, इसीलिए आप पहले ही खुद को संभालने का प्रयास करें, क्योंकि अगर आज आप खुद को संभालने का प्रयास नहीं करते हो तो कल आपकी और भी परेशानियां बढ़ सकती है। लेकिन क्या है आपका इस पर कहना, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एक बार फिर से अमित शाह मजबूती से अपने कामों को करते नजर आ रहे हैं। बिहार की जनता के साथ अमित शाह का एक और झुकाव और लगाव दिखाई दिया।
बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है इस वक्त राहुल गांधी को लेकर के। राहुल गांधी अब सूरत की उचली अदालत में जाएँगे। मानहानि केस में दो साल की सजा सुनाए जाने के बाद में राहुल गांधी की लोकसभा सदस्यता रद्द हो गई है और रद्द होने के साथ ही मोदी सरकार पर प्रहार करते हुए उन्होंने कहा कि देखिए, मोदी सरकार जो है लोकतांत्रिक व्यवस्था और नियमों के खिलाफ जा करके अपने कामों को करती है और इसीलिए सूरत के हाईकोर्ट में अब इस मामले को चुनौती दी जाएगी, जिसके बाद में इस मामले पर आगे की सुनवाई होगी। और माना जा रहा है कि अगर सजा पर रोक लग जाती है तो फिर राहुल गांधी जो है इस पर जो है आगे के कामों कर सकते हैं। सजा की, सजा पर लगे रोक के बाद में राहुल गांधी की लोकसभा सदस्यता जो जा चुकी है उसे भी बहाल करने के लिए देखा जाएगा। राहुल गांधी को इस पर भी अटकलने हैं कि उसे बहाल किया जाएगा और राहुल गांधी फिर से सांसद भवन और सांसद के तौर पर देश में जाने जा सकेंगे। तो ये सारी उम्मीदें अभी भी टिकी हुई है एक महज जी हाँ सूत्र के माध्यम से। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है बिहार के चर्चित पत्रकार एवं यूट्यूबर मनीष कश्यप को जी हाँ बेऊर जेल से चेन्नई ले जाया गया, जहाँ चेन्नई के कोर्ट में उनकी पेशी होती है। कई अन्य बड़ी चीज़ें लगातार सामने देखने को मिलती है और इसके साथ ही अब खबर ये आ रही है कि मनीष कश्यप बिहार की राजधानी पटना पहुँचने वाले हैं। पटना पुलिस उनसे पूछताछ कर रही है, तमिलनाडु पुलिस भी और एयू की टीम भी उनसे कई मामलों में पूछताछ कर रही है। लेकिन अब खबर ऐसी है कि लगातार जो है समय समय के साथ मनीष कश्यप की मुश्किलें कम होने का नाम तो नहीं ले रही है, लेकिन इस दौरान तमिलनाडु के से मनीष कश्यप अब जो है गांव आएँगे और जी हाँ कहीं ना कहीं बेतिया कोर्ट में उन्हें पेश होना है। तो बेतिया कोर्ट में पेशी की तैयारी भी लगातार जारी है। बेतिया कोर्ट में उन्हें पेश करने की संपूर्ण तैयारियों को किया जा रहा है, जिससे मनीष कश्यप जो है वो पहुँचे। और मनीष कश्यप के तमाम चाहने वाले लोगों का कहना है कि सरकार ने इन पर दबाव डाला, सरकार को मनीष कश्यप ने कोस करके उल्टे तौर तरीकों से फंस गए। आपका क्या राय है, कमेंट करके बताइए। कुछ नेशनल टीवी पर भी इस बारे में चलाया जा रहा है कि रामनवमी पर हुए हिंसा मामले में कुछ ऐसी तस्वीरें आई हैं। हालाँकि आईटीटी इस बात की पुष्टि नहीं करता कि किस तरीके से और क्या कुछ तस्वीरें थी, लेकिन आज जब सासाराम का जिक्र देश के गृह मंत्री अमित शाह ने किया, कहा कि मैं सासाराम में इस वक्त नहीं आ सकता, लेकिन सासाराम की जनता को आश्वस्त करके जाना चाहता हूँ कि अगले दौरे में सासाराम का नाम शामिल रहेगा और मैं सासाराम में पहुंचूँगा, जनता को समझने की कोशिश करूँगा। तो यह साफ हो गया था कि बिहार में भी इस बार जात पात नहीं, किसी अन्य मुद्दों पर चुनाव करने की कोशिश हो रही है। और ये अन्य मुद्दा का मतलब भी साफ था, यह अन्य मुद्दा कुछ और नहीं था, यह अन्य मुद्दे के मतलब तो आप भी जानते हैं कि कहना क्या है। यानी अक्सर देखा गया है कि जात पात के नाम पर बिहार में वोट को डाला जाता है, लेकिन जात पात से उठ करके शायद इस बार की जो लोग होंगे वह लोकसभा चुनाव में प्रधानमंत्री मोदी पर इस बारे पर भरोसा जताते हैं और भरोसा दिला सकते हैं, क्योंकि वह जात पात से हट करके विश्वसनीय बना, जी हाँ, विश्वसनीय अपने आप को बनाए रखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं कि इस बार धर्म के नाम पर वोट हो। और धर्म के नाम पर जब वोट होगा तो अधिकतम लोग जो है हिंदुत्व के एजेंडे पर वोट भारतीय जनता पार्टी को कर सकते हैं। अब अमित शाह की नज़र बिहार के जात पात पर से हट करके हिंदुत्व के एजेंडे पर है। अब इस पर देखने वाली बात यह है कि बिहार में सत्ताधारी सरकार माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार और माननीय उप मुख्यमंत्री श्री तेजस्वी यादव जी अपने नेतृत्व को करते हुए किस तरीके से बिहार में अमित शाह को आने से रोकते हैं या बिहार में अमित शाह और भारतीय जनता पार्टी के झंडों को रोक पाते हैं, ये बड़ा सवाल है। सवाल का जवाब अब जनता देगी समय समय के साथ। खबर निकलकर सामने आ रही है इस वक्त और खबर यह है कि सम्राट सिंह को मिली जिम्मेदारियों के साथ जी हां एक बार फिर से अपने कामों को निर्वहन किया जा रहा है। विजय कुमार सिन्हा हैं, तमाम अनेक नेता हैं, लेकिन चौधरी सिंह को जी आपको जो जिम्मेदारियां बीजेपी अध्यक्ष पद को लेकर के मिली है उस जिम्मेदारियों को करते हुए नजर आ रहे हैं। और माना जा रहा है कि अध्यक्ष पद की उम्मीदवारी दिए जाने के साथ ही उन पर दबाव है कि लोकसभा चुनाव में कुछ बड़े मजबूती के साथ कामों को कर देश की जनता के तरफ आपको बताने का प्रयास करना चाहिए कि 2024 अगर खास रहता है तो 2025 में क्या होगा, क्योंकि 24 की चुनाव ही 25 की रणनीतियों को तय करेगी। अगर 24 में लोकसभा चुनाव में ज़बरदस्त जीत और रिटर्न हम अगर होते हैं तो इस पर माना जा सकता है कि कहीं ना कहीं हमारी लोकप्रियता और सदस्यता तमाम अन्य चीज़ें मजबूत हुए हैं और अब इस पर अगर हम कुछ भी करते हैं तो मजबूती से देखा जाएगा। तो बीजेपी के नेताओं ने अब लगातार जो है 2024 को लेकर के अपनी तैयारियों कर रहे हैं, जिससे 24 में देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को पुनः फिर से सत्ता की कुर्सी पर बैठाकर आह्वान किया जा सके। तो यह है कि आज एक बार फिर जी हाँ आपको बता दें कि चिराग पासवान के नाम की चर्चा थोड़ा ज़्यादा हो रहा है। कुछ लोगों का तो ये भी मानना है कि चिराग पासवान बिहार के ऐसे नेता हैं जो बीजेपी को मजबूत करने में अपनी पूरी ताकतों को लगा बैठे हैं। वह मजबूत ताकत के बारे में बात कर रहे हैं, वह मजबूत ताकत के बारे में बार बार कह रहे हैं और ये कहना है कि मजबूत ताकत अगर चिराग पासवान लगा रहे हैं तो वह बीजेपी के लिए है। हालांकि भारतीय जनता पार्टी अब इस मामले में कितनी इन्वॉल्वमेंट और क्या कुछ निभाएगी, ये थोड़ा सा वक्त के बाद में धीरे धीरे स्पष्ट होगा कि चिराग के लिए कौन सा रास्ता खुलता है और किस रास्ते पर चलना चिराग पासवान पसंद करते हैं। खैर, आप हमारे साथ बने रहिएगा क्योंकि हम आपको बताते रहेंगे तमाम बड़ी जानकारियाँ जो आपको जानना है। ये बताने का प्रयास करेंगे कि अगर चिराग पासवान मजबूती से लड़ाई लड़ रहे हैं तो क्या कुछ असर पड़ेगा और किस तरीके से इस लड़ाई में चिराग पासवान एक बेहतर नेता के साथ एक मजबूत और शक्तिशाली बनेंगे। बड़ी खबर तो यह है कि नीतीश कुमार इस वक्त संपूर्ण शराबबंदी कानून बिहार में लागू किए और बिहार के लोगों को ये जब खुशखबरी मिली, बिहार के लोगों ने जब इस खुशखबरी को सुना, समझा, तो नीतीश कुमार की बड़ाइयाँ हुई, नीतीश कुमार की तारीफ हुई और ये कहा गया कि देखिए हमारा बिहार का मुख्यमंत्री बिहार के लोगों के बारे में भला सोचते हैं, इसीलिए आज संपूर्ण शराबबंदी कर रहे हैं। हालांकि ये बात सही भी था, जब नीतीश कुमार ने बिहार का भला सोचा था तभी संपूर्ण शराबबंदी किया था, क्योंकि बिहार में अक्सर अगर किसी चीज़ से बिहार के सरकार को आवक और आमदनी थी तो वो था शराब। शराब के ठेके से बड़ी मोटी आमदनी बिहार को प्राप्त होती थी, लेकिन बिहार के सरकार ने बिना उन सभी चीज़ों पर ध्यान दिए इस नए नियम को पारित करने के साथ ही यह इनकम का एक स्रोत जो है ख़त्म हो गया। लेकिन खैर, अपनी राय हमें ज़रूर दीजिएगा कि आप इसके बारे में क्या सोचते हैं, क्या जानते हैं और क्या समझते हैं, क्या संपूर्ण शराबबंदी से जुड़ी हुई आपको अच्छा लगता है, कमेंट कीजिएगा। बड़ी खबर तो यह है कि आज ललन कुमार सिंह जो है वो बिहार के एक ऐसे नेता हैं जिस नेता को लोगों के द्वारा काफ़ी अच्छे तौर पर देखा जाता है। कुछ लोग जो है इस तरीके से ललन कुमार सिंह को देखते हैं जैसे ललन कुमार सिंह ही नीतीश कुमार को प्रधानमंत्री बना देंगे, क्योंकि प्रधानमंत्री बनाने के लिए ललन कुमार सिंह अगर कभी तो बोले नहीं, लेकिन उन्होंने एक कहा है कि पीएम मटेरियल है। पीएम मटेरियल का मतलब समझते हैं, यानी पीएम उम्मीदवार वो नहीं है, मटेरियल है। और मटेरियल का मतलब यह साफ है कि वह कई बार यह संकेत दिए हैं कि नीतीश कुमार को प्रधानमंत्री बनने की चेष्टा नहीं है, पर अगर आप चाहेंगे तो ये पूरा किया जाएगा आपके सपोर्ट, समर्थन और सहयोग के साथ। तो आपका चाहना भी बहुत ज़रूरी है और आपका सपोर्ट करना भी बहुत ज़रूरी है। इसलिए सपोर्ट करने के, सहयोग करने के साथ ही यह तमाम चीज़ें जब सही होंगी, जब बेहतर होगा तो देखा जाएगा। बड़ी खबर तो यह है कि जीतन राम मांझी आज एक बार फिर से मजबूत नेता के तौर पर बिहार में हैं और कुछ लोग ये सोचते हैं कि जीतन राम मांझी अगर बीजेपी में चले जाते हैं तो क्या होगा अगला कदम। हालांकि आपको पहले ये समझना होगा कि जीतन राम मांझी का उदाहरण और जीतन राम मांझी का विकास जो है वो कहीं ना कहीं एनडीए के साथ में रहने के सपोर्ट में रहने के साथ हुआ और एनडीए के साथ में रहने से वह मजबूत हुए थे। लेकिन अब जीतन राम मांझी अगर भारतीय जनता पार्टी में जाते हैं तो उनकी अस्तित्व में थोड़ी सी दाग लग सकती है, इसलिए जीतन राम मांझी तो कदापि ऐसा प्रयास नहीं करेंगे, लेकिन अगर करते हैं तो बीजेपी इस फैसले का सम्मान करेगी और जीतन राम मांझी को ब्रांड वैल्यू दे करके एक मार्केट का सबसे बड़ा चमकता सितारा बना करके मार्केटिंग कर सकती है। और इसी आधार पर दलित, महादलित और तमाम अन्य वर्गों के वोटों पर जो निगाहों से देख रही है उसे पूरा करने का चेष्टा और चाहत को पूरा कर सकती है। खैर, आपको क्या लगता है, अपनी राय कमेंट में ज़रूर लिख करके दीजिएगा। जीतन राम मांझी के लिए आपकी अपनी विचार क्या है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बड़ी खबर यह है कि आज एक बार फिर से जी हाँ उपेंद्र कुशवाहा के नाम की चर्चा थोड़ा ज़्यादा हो रही है। उपेंद्र कुशवाहा एक ऐसा नाम है जिस नाम को लेकर के इस वक्त चर्चा ज़्यादा इसलिए हो रहा है क्योंकि नीतीश कुमार को खुलेआम चैलेंज करने वाले उपेंद्र कुशवाहा ने।